हेलो दोस्तों, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल and welcome to study IQ. Study IQ के इस प्लेटफॉर्म में आप सभी का स्वागत है। और आज के इस वीडियो में जैसा आप थंबनेल में देख पा रहे होंगे, हम लोग Uttar Pradesh के रामसर स्थल या Ramsar Sites की आज बात करने वाले हैं। दोस्तों, Ramsar Sites हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है और पिछले साल 2022 में हमारे जो Ramsar Sites हैं उनमें ड्रास्टिकली बहुत सारे जो स्थान है वो जोड़े गए और वो हमारे सभी एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। लगातार अभी जितने भी स्टेट पीसीएस के एग्जाम हुए वहां पर उनके ऊपर क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो चलिए आज के सेशन को हम शुरू करते हैं, लेकिन इस चैत्र नवरात्रि में आप सभी को सबसे पहले तो हार्दिक शुभकामनाएं। और अगर आप भी Uttar Pradesh public service commission exam की तैयारी कर रहे हैं तो आप यहां पर इसमें एनरोल कर सकते हैं मात्र वन ट्रिपल नाइन में। ये स्पेशल सेल मात्र 24 तारीख तक के लिए है। ये हमारा SIP Live Batch है, SIP plus live batch है, जहां पर आपको सारे हमारे जो इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है उनकी लाइव क्लासेस होंगी, जहां पर आप डाउट पूछ पाएंगे, इंटरेक्ट कर पाएंगे टीचर से। साथ ही साथ आपको Uttar Pradesh पीसीएस की जो पार्ट टेस्ट सीरीज है studyiq की, वो भी इसमें बिल्कुल फ्री मिलेगी। तो जल्दी से जाइए, एनरोल करिए और कूपन कोड इस्तेमाल करना है इस डिस्काउंट के लिए पीसी स्टेट। मेरा नाम पंकज चौबे, तो आप यहां पर पीसी स्टेट कूपन कोड का इस्तेमाल करके इस हमारे डिस्काउंट का फायदा उठा सकते हैं। तो जल्दी से फटाफट जाकर के ज्वाइन करिए हमारे इस बैच को। 24 मार्च से शुरू हो रहा है ये लाइव क्लासेस, सुबह 9 बजे और शाम को 6 बजे। तो चलिए बात करते हैं हम लोग Uttar Pradesh की Ramsar Sites के ऊपर। लेकिन उसके पहले हमारे इंडिया में कितनी Ramsar Sites हैं, ये रामसर वेटलैंड साइट डिसाइड कौन करता है, इन सबके ऊपर जो स्टैटिक फैक्ट है उसके ऊपर बात करते हैं। तो सबसे पहले हमारे इंडिया में करंट में हमारे 75 टोटल Ramsar Sites की संख्या हो चुकी है, है ना। हमारे आजादी के जो अमृत महोत्सव मनाया गया 75 साल पूरा होने पर, तो यहां पर 75 टोटल Ramsar Sites 15 अगस्त 2022 को हो चुकी हैं इंडिया में। और अगर हम यहां पर बात करते हैं Ramsar Sites है क्या चीज, तो रामसर हमारा एक ईरान का शहर है जहां पर 2 फरवरी 1971 को हमारे रामसर कन्वेंशन के तहत हमारे Ramsar Sites, मतलब ऐसी वेटलैंड साइट जहां पर हमें उनको कंजर्व करके दुनिया के हमारे पटल पर लेकर के आना है, इसकी शुरुआत होती है। इसीलिए हम लोग 2 फरवरी को वर्ल्ड वेटलैंड डे के रूप में भी सेलिब्रेट करते हैं। तो वर्ल्ड वेटलैंड डे जो है वो हमारा 2 फरवरी को होता है, क्योंकि 1971 को रामसर कन्वेंशन के तहत वेटलैंड साइट्स का जो हमारा तमगा है वो दिया जाना शुरू हो गया था। और इस बार का जो हमारा वेटलैंड डे का थीम है वो रिस्टोरेशन से संबंधित है, रिस्टोरेशन ऑफ वेटलैंड साइट, ये हमारे इस बार का थीम है। तो रिस्टोरेशन ऑफ वेटलैंड साइट ये 2023 के हमारे वेटलैंड डे का थीम है। अब अगर हम लोग यहां पर बात करते हैं कि हमारे इस कन्वेंशन में कितने देश हैं, तो जनवरी 2023 के डेटा के अनुसार 171 देश इसके हमारे हिस्सा बन चुके हैं। अगर हम यहां पर बात करते हैं कि हमारे यहां पर जो एक सौ इकहत्तर देश हैं रामसर कन्वेंशन में, उसमें कितनी साइट टोटल अभी तक है, तो यहाँ पर 2400 टोटल Ramsar Sites हैं जो 2.5 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर में फैली हुई है। अगर हम यहाँ पर बात करेंगे सबसे पहली साइट कौन सी थी, तो सबसे पहली साइट 1974 में आप यहाँ पे कोबोग पेनिसुला की ऑस्ट्रेलिया की जो साइट है ये रामसर की पहली साइट बनी है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कोबर्ग पेनिसुला ऑस्ट्रेलिया की सबसे पहली ramsar site बनी थी, ये पूरे वर्ल्ड की पहली साइट है। 1974 में इसको रामसर वेटलैंड साइट में हमारे सम्मिलित किया गया। अब बात आती है कि सबसे ज्यादा जो है वो हमारे ramsar site कहां पर है, तो आप देखेंगे सबसे ज्यादा ramsar site जो है वो हमारे यूनाइटेड किंगडम 175 और दूसरे नंबर पे मैक्सिको आता है जहां पर 142 साइट्स यहां पर देखने को मिलेंगी। अब यहां पर बात आती है कि सर हमारे को वेटलैंड साइट समझ में आ गया कि हमारे जो जैसे लेक हो गया या कुछ ऐसा हमारा बोल सकते हैं कि झीलें हो गई या ऐसा वाटर बॉडीज हो गई जहां पर इकोसिस्टम, जहां के जीव जंतु, जहां के पेड़ पौधों को संरक्षित करने के लिए यूनेस्को ने ये रामसर कन्वेंशन शुरू किया था, Ramsar Sites का तमगा देना शुरू किया था। अब इंडिया इसका मेंबर कब बना और इंडिया की पहली वेटलैंड साइट कौन सी थी, तो इंडिया इसका जो मेंबर है, सबसे पहले तो अगर हम यहां पर देखेंगे 1981 में भारत जो है इसका सदस्य बना था। भारत जो है इसका सदस्य 1981 में बना था, यहां पर मैं लिख देता हूं। और हमारे इंडिया की जो पहली साइट है वो दो बनाई गई थी। सबसे पहली साइट थी चिल्का लेक, ये 1981 में बनी थी और इसके साथ ही हमारी जो पहली साइट बनी थी वो थी केवलादेव नेशनल पार्क का, जो हमारे भरतपुर में आपको देखने को मिलेगी। ये दोनों हमारी पहली वेटलैंड साइट में सम्मिलित की गई। तो भारत की पहली वेटलैंड साइट चिल्का झील और केवलादेव नेशनल पार्क जो भरतपुर राजस्थान में है, ये दोनों दिखाई देंगी। और ऐसे करते करते हमारे यहाँ पर 2021 में जो 37 साइट्स थी वो पहले 49 हुई, फिर उसके बाद से अभी हमारे इंडिया में टोटल 75 Ramsar Sites हो चुकी हैं। ये देखिए, ये एक झील है जिसको यहाँ पर इकोलॉजी को, यहाँ के जीव जंतुओं को संरक्षित करने के लिए इसको ramsar site घोषित किया गया है। तो यहाँ पर टोटल 75 Ramsar Sites हो चुकी हैं, जिसमें से सबसे ज्यादा अगर आप देखेंगे तो 14 Ramsar Sites जो है वो तमिलनाडु में है और उसके बाद से नंबर आता है Uttar Pradesh का, 10 Ramsar site Uttar Pradesh में है। तो आज का वीडियो स्पेशली हमारे Uttar Pradesh की Ramsar Sites के ऊपर है, लेकिन हमने यहाँ पर एक ओवरव्यू स्टैटिक फैक्ट आपको बता दिया जो आपको याद रखना है, बहुत सारे एग्जाम में पूछा जाएगा। अब यहाँ पर बात आती है कि यूपी में कितने रामसर स्थल, हमारे Uttar Pradesh में कितने रामसर स्थल हैं जिनको वेटलैंड साइट हमारे जो है <laughs> आर्द्र स्थल जिनको हमारे कंजर्व किया जा रहा है। तो दोस्तों हमारे यहाँ पर टोटल 10 Ramsar site आपको दिखाई देंगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं टोटल 10 Ramsar site है जो आप इस वाले हमारे स्लाइड में देख पा रहे होंगे। अब ये कौन कौन सी है, तो सबसे पहले यहाँ पर हमारे दिया हुआ है भाखरिया सेंचुरी। हमारे भाखड़िया सेंचुरी को 2021 में ramsar site में सम्मिलित किया गया और ये संत कबीर नगर में। तो एग्जाम में पूछेगा भाकरिया हमारी जो सेंचुरी है रामसर वेटलैंड साइट है ये कहां पर है, संत कबीर नगर में 2021 में।
उसके बाद से नवाब <coughs> नवाबगंज बर्ड सेंचुरी, जिसको हम उन्नाव में देखेंगे, कानपुर और लखनऊ के बीच में जो उन्नाव है, ये 2019 में वेटलैंड साइट घोषित किया गया था। उसके बाद से हमारे पास आता है समन बर्ड सेंचुरी, ये मैनपुरी में हमारा 2019 में इसको भी वेटलैंड रामसर वेटलैंड साइट में सम्मिलित किया गया था, है ना। समन के बाद आता है हमारे संडी बर्ड सेंचुरी, जो कि हरदोई में देखने को मिलेगा। हरदोई में ये भी हमारे 2019 में वेटलैंड साइट में सम्मिलित किया गया था। फिर सुर सरोवर आता है जो आगरा में आपको देखने को मिलेगा। फिर आपका हैदरपुर वेटलैंड हमारा वेटलैंड आता है जो कि हमारे मुजफ्फरनगर और बिजनौर में, पश्चिमी Uttar Pradesh मुजफ्फरनगर और बिजनौर में देखने को मिलेगा। फिर उसके बाद से Parvati Agra wild life sanctuary, वापस से ये हमारे हमारे जो है गोंडा में दिखाई देगा। 2019 में यहां पर आप देख पाएंगे Parvati Arga wild life sanctuary, ये हमारे गोंडा में है। फिर उसके बाद से हमारा आता है Samaspur wild life sanctuary. Samaspur wild life sanctuary जो है ये रायबरेली में देखने को मिलेगा, सोनिया गांधी जी का कॉन्स्टिट्यूएंसी है रायबरेली। उसके बाद से आता है सरसई नवर झील। सरसई हमारा जो नवल झील है ये आपको इटावा में देखने को मिलेगा और ये हमारी नौवीं वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। और सबसे लास्ट में जो हमारी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है वह है अपर गंगा। अपर गंगा जो है ये आपको हरिद्वार, रुड़की, मेरठ, बुलंदशहर, जो ये पूरी अपर गंगा हमारी कैनाल है, इसको ramsar site में सम्मिलित किया गया है और ये हमारी दसवीं दसवीं जो है ramsar site है और Uttar Pradesh की सबसे पहली ramsar site भी यही है। तो अपर गंगा अगर आप यहां पर देखेंगे, ये पूरी हमारी अपर गंगा <coughs> जो कैनाल है इसको ramsar site घोषित किया गया है 2005 में। और ये हमारे कहां पे आप मेरठ में बोले आ, हमारा जो बुलंदशहर है यहां पर ये हमारी नहर जाती है हरिद्वार और रुड़की से होते हुए। तो 2005 में सबसे पहली साइट यही थी। तो ये हमारी 10 साइट है, Bhakariya, Nawabganj, Samman bird sanctuary, Sandi bird sanctuary, Sur Sarovar है, हैदरपुर है, पार्वती अर्गा है, उसके बाद से समासपुर है, हमारे सरसई नवर है और फिर अपर गंगा आप यहां पर देख पाएंगे। इस तरीके से टोटल हमारे 10 ramsar site के साथ Uttar Pradesh जो है वो आपको कौन से नंबर पे दिखाई देगा, ये आपको हमारे दूसरे नंबर पे सबसे ज्यादा वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज के मामले में दिखाई देगा। तो इस तरीके से आपके एग्जाम में क्या-क्या प्रश्न पूछ सकता है ramsar site से। सबसे पहले तो आपको मैचिंग करा सकता है, आपको जिलों के नाम दे देगा, भैया यहाँ पे सुर सरोवर दे दिया, यहाँ पे भाखरिया दे दिया, यहाँ पे नवाबगंज दे दिया, और आपको मैचिंग करा सकता है, आपको इनको मैच करना पड़ेगा। दूसरा आपको <coughs> ये डिस्ट्रिक्ट के साथ मैचिंग करा सकता है। दूसरा आपको यहाँ पर ईयर के अकॉर्डिंग अरेंज करवा सकता है कि भैया इनमें से कौन सी सबसे पहले आई बनी, फिर उसके अकॉर्डिंग उसके अकॉर्डिंग आपको अरेंज करना होगा। ramsar site से 100% एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने वाला है, कोई इसको रोक नहीं पाएगा, क्योंकि अभी तक जितने भी हमारे स्टेट लेवल के एग्जाम हो, चाहे वो बीपीएससी का हो, उसके प्रीलिम्स के एग्जाम में ramsar site से क्वेश्चन पूछा गया है। तो आपको भी ये सारे रामसर साइट्स को अच्छे से तैयार करना है ताकि आने वाले एग्जाम में आपके एक भी प्रश्न गलत ना हो। तो इसी तरीके से हमारे आगे Uttar Pradesh के ज्योग्राफिकल इंडिकेशन के वीडियो के लिए आपको pcs sarathi जो हमारा चैनल है, है ना, studyiq का हमारे पीसीएस के लिए प्लेटफॉर्म, उसको जल्दी से सब्सक्राइब करिए। और हमारे जो जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो यूपी पीसीएस का स्पेशल बैच है, जहां पर आपको बहुत सारी चीजें सिखाई जा रही हैं, उसको जाकर के जल्दी से ज्वाइन करना पड़ेगा और ये 24 मार्च के पहले ज्वाइन करिए पीसी स्टेट कूपन कोड के साथ, क्योंकि यहां पर आपको मिलने वाला है हमारे SIP plus UP PCS के इस बैच में हैवी डिस्काउंट। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। पढ़ते रहिए, सीखते रहिए और वीडियोस देखते रहिए।